तो hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से एक नया Gmail अकाउंट या नई जीमेल की आईडी बना सकते हो। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, एक नया Gmail अकाउंट या नई Gmail आईडी बनाने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में जीमेल ऐप ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा आपके सामने। उसके बाद राइट साइड में देखिए प्रोफाइल का आइकन है, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा, आप यहाँ देख सकते हैं। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको add an other account, simply आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ लिखा है सेटअप ईमेल। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है गूगल, सिंपली आपको गूगल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गूगल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए चेकिंग इन्फॉर्मेशन हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो भी अपने मोबाइल में पासवर्ड लगाए होंगे या पैटर्न लगाए होंगे या फिंगरप्रिंट लगाए होंगे यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद ये ओपन हो जाएगा, चेकिंग इन्फॉर्मेशन आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ देखिए ओपन हो गया है, साइन इन लिख रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं गूगल साइन इन। उसके बाद नीचे यहाँ देखिए एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है क्रिएट अकाउंट। सिंपली आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे यहाँ देखिए दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है for my personal use, simply आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे यहाँ देखिए क्रिएट ए गूगल अकाउंट, यहाँ पर फर्स्ट नेम और सरनेम लिख देना है आपको। जो भी आप आपका नाम है यहाँ पे आपको नाम अपना डाल देना है। नाम डालने के बाद उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है यहाँ से। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ देखिए basic information enter your birth and gender, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ और जेंडर सेलेक्ट करना है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है और जो भी आपकी जेंडर है वो सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए आ जाता है क्रिएट ए गूगल एड्रेस। यहाँ से जो भी अपने नाम से बनाना चाहते हैं गूगल एड्रेस, Gmail आईडी, जैसे भी नाम से आप बनाना चाहते हैं यहाँ पे आपको वो नाम लिख देना है। जैसे मुझे बनाना है जैसे मुझे बनाना है आप देख सकते हैं यहाँ से जो भी अपने नाम से आप बनाना चाहते हैं यहाँ पर लिख देना है। जैसे ही आप लिखेंगे उसके बाद लिखने के बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट का लिखा है, सिंपली आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करना है तो यहाँ लिख रहा है देखिए क्रिएट ए स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। आपको कोई एक पासवर्ड बहुत स्ट्रॉन्ग आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे पासवर्ड आपको क्रिएट कर लेना है। जैसे मैं पासवर्ड सेलेक्ट कर क्रिएट कर ले रहा हूँ, आप भी क्रिएट कर लीजिएगा अच्छा पासवर्ड।
उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ देखिए ऐड फ़ोन नंबर। उसके बाद स्क्रॉल करके आपको नीचे आएंगे तो नीचे एक ऑप्शन लिखने को मिल जाता है yes I am in. Simply आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए रिव्यू your account information, ये रिव्यू में चला गया है। यहाँ आपका नाम आ जाएगा लिख के और गूगल अकाउंट यहाँ लिख के आ जाएगा आपके सामने, लिख के देख सकते हैं आप। ईमेल एड्रेस आपके सामने यहाँ आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है आपको। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ लिख के आ रहा है प्राइवेसी एंड टर्म। उसके बाद स्क्रॉल करके आपको नीचे आएंगे, यहाँ पे I agree पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही I agree पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ देख सकते हैं आप, थोड़ा वेट कीजिएगा कुछ देर, देख सकते हैं यहाँ लिखा है गूगल सर्विस। ये गूगल अकाउंट आपका क्रिएट हो चुका है। अब आपका ये Gmail id बिल्कुल क्रिएट हो चुका है। देखिए क्रिएट हो गया है। यहाँ आप जाएंगे, यहाँ से देख सकते हैं आप जिस भी नाम से आप बनाए होंगे, यहाँ देख सकते हैं ये आ जाएगा। यहाँ देख सकते हैं ये आ गया है यहाँ से। So video.